आजकल आप लोग जिग्नेश मेवानी का नाम काफ़ी चर्चा में सुन रहे होंगे और अभी हाल ही में आपने देखा है कि इनकी गिरफ्तारी हुई थी मोदी साहब को लेकर, प्रधानमंत्री मोदी साहब को लेकर विवादित ट्वीट किया हुआ था इन्होंने। और जैसे ही आपने देखा इस मामले में इन्हें, इन्हें जमानत मिलती है, कोर्ट इन्हें जमानत देता है, उसके बाद तुरंत इन पर एक महिला कांस्टेबल पर छेड़छाड़, उनके साथ बदतमीजी करने के आरोप में इन्हें फिर से गिरफ्तार कर लिया जाता है। फिर आप देखिए कोर्ट जाते हैं और कोर्ट ने आपने देखा होगा कि असम पुलिस को फटकार भी लगाई हुई है और इन्हें जमानत भी दे दी गई है। और ये गुजरात से आते हैं। कहाँ से आते हैं? गुजरात से आते हैं। आपको map भी दिखाई दे रहा होगा भारत का, इसमें आप देखेंगे गुजरात ये है, गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। इसे 1 मई 1960 को राज्य बनाया गया था। यहाँ आप लोग देखें तो विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 26 सीटें हैं। और आप देखेंगे कि महाराष्ट्र से इसकी सीमा लगी, मध्य प्रदेश से भी लगी हुई है, राजस्थान से भी लगी हुई है और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। कहाँ से? पाकिस्तान से भी लगती है। और आप सभी जानते हैं कि जो आपके गृह मंत्री अमित शाह साहब हैं और प्रधानमंत्री मोदी साहब हैं, ये भी आप देखते हैं कि गुजरात से ही आते हैं। इनका गृह राज्य गुजरात ही है। और आप सभी जानते हैं कि कोई भी नहीं चाहेगा कि उनके गृह राज्य में, अमित शाह साहब भी नहीं चाहेंगे और मोदी साहब भी नहीं चाहेंगे कि उनके गृह राज्य में किसी और पार्टी की सत्ता आ जाए। और इसीलिए आप देखिए कि, और एक बात और आपको बता दूं, देखिए congress हो बीजेपी हो, पुलिस का दुरुपयोग करने की बात हो या तमाम जो एजेंसियां हैं आपकी उनका दुरुपयोग करने की बात हो, तो ये समय समय पर आपकी करती रहती हैं, दुरुपयोग करते रहते हैं अपने राजनीतिक फायदे के लिए। इसमें आप लोगों को कोई आश्चर्यचकित नहीं होना चाहिए। तो आप देख रहे हैं एक कन्हैया कुमार और जिग्नेश मेवानी। कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि जिग्नेश मेवानी और कन्हैया कुमार ने congress पार्टी का दामन थापा था। और अभी आप देखें कि उससे पहले जिग्नेश मेवानी एक निर्दलीय विधायक बने थे। क्या निर्दलीय विधायक बने थे? और आप सभी जानते हैं कि निर्दलीय विधायक बनना बड़ी बात होती है, पार्टी से चुनाव जीतना अलग बात हो जाती है, लेकिन निर्दलीय चुना जाना बहुत बड़ी बात होती है। आपकी स्क्रीन पर सामने आप लोग देख रहे हैं जिग्नेश मेवानी के बारे में। अगर हम लोग इनके बारे में बात करें तो जिग्नेश कुमार नटवरलाल मेवानी इनका पूरा नाम है और जिग्नेश मेवानी इनका उपनाम है। और आप देखिए कि प्रसिद्धि भी इन्हें जिग्नेश मेवानी के नाम से मिली हुई है। एक बड़ा दलित चेहरा है ये। और इनका जन्म 11 दिसंबर 1982 को होता है। अहमदाबाद गुजरात में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता की बात करें तो नटवरलाल शंकरलाल परमार इनके पिता का नाम, चंद्रबेन इनकी माता का नाम। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो पढ़े लिखे हैं, स्वास्थ्य विद्यालय अहमदाबाद से ये अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं। उसके बाद विश्वविद्यालय माध्यमिक शाला अहमदाबाद से आगे की शिक्षा करते हैं। उसके बाद अगर हम लोग इनके कॉलेज लाइफ की बात करें, श्री हरि वल्लभ दास कालिदास कला महाविद्यालय अहमदाबाद से अपनी पढ़ाई करते हैं। दौलत भाई त्रिवेदी लॉ महाविद्यालय से ए कानून की पढ़ाई करते हैं और स्नातक अंग्रेजी साहित्य में किया हुआ है इन्होंने, विधि स्नातक एलएलबी भी किया हुआ है, डिप्लोमा भी किया हुआ है पत्रकारिता और जन संचार में। और अभी आप देखें तो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, अधिवक्ता भी हैं और आप देखेंगे कि एक राजनीतिज्ञ हैं, राजनेता भी हैं। और 2004 से लेकर 2007 तक अभियान गुजराती पत्रिका में एक रिपोर्टर के रूप में भी इन्होंने काम किया हुआ है। और आप सभी जानते हैं कि जब जमीन से कोई ने, उठकर नेता बनता है तो जमीन के सभी लोगों की, आप देखिए निचले तबके के लोगों तक की समस्याओं से परिचित रहता है और उसका मुझे लगता है कि नेताओं को फायदा भी मिलता है। फिर आप देखेंगे 2013 में उन्होंने डीटी लॉ कॉलेज अहमदाबाद से कानून में स्नातक की डिग्री प्राप्त करते हैं। और जिग्नेश की पहचान विभिन्न मोर्चों पर सामाजिक कार्यों से जुड़कर दलितों, मजदूरों और किसानों के मुद्दे उठाना रहा है। और एक समय ऐसा भी आया जब वो आम आदमी पार्टी की गुजरात शाखा से भी जुड़ चुके थे, लेकिन थोड़े समय के बाद वो इस्तीफा दे देते हैं। और आप देखेंगे फिलहाल जिग्नेश निर्दलीय विधायक हैं अभी और वकालत भी करते हैं, यानी कि वकील भी हैं। और जिग्नेश मेवानी हिंदी और गुजराती के साथ फ्लुएंस इंग्लिश भी बोल लेते हैं। और जिग्नेश मेवानी ने दिल्ली में जेएनयू जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में छात्रों के संघर्ष में भी अपनी उपस्थिति दिखाई थी, इसमें भी शामिल हुए थे। मुकुल सिन्हा जो कि एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, उनके जन संघर्ष मंच से भी जिग्नेश मेवानी जुड़, जुड़े हुए थे। और जन संघर्ष मंच से जुड़कर जिग्नेश ने दंगा पीड़ितों और मजदूर यूनियन के लिए लड़ाई लड़ी थी। बाद में वह आम आदमी पार्टी के एक प्रवक्ता भी बन गए थे। गुजरात के सौराष्ट्र इलाके के ऊना गांव में दलित लोगों पर हमला होने के बाद गाय संरक्षण समूह के सदस्यों ने दावा किया कि गुजरात भर में विरोध प्रदर्शन हुआ। और एक बात और आपको बता दूं, इसी ऊना में जो दलितों के साथ जो भी समस्याएं थी, जो इनके साथ भेदभाव किया गया था, उन पर हमला किया गया था, उस आंदोलन के कारण जो जिग्नेश मेवानी थे ये काफी चर्चा में आए थे, देश दुनिया भर में इनकी चर्चा हुई थी। और जिग्नेश मेवानी ने अहमदाबाद से ऊना तक दलित अस्मिता यात्रा भी की थी, जो 15 अगस्त 2016 को खत्म हुई थी। दलित महिलाओं सहित कुल 20,000 दलितों ने इसमें भाग लिया था और जिन्होंने गायों के शव उठाने के अपने पारंपरिक नौकरियों को छोड़ने की प्रतिज्ञा की थी। उन्होंने दलितों के उत्थान के लिए भूमि की मांग भी की हुई थी सरकार से। दांडी यात्रा से प्रेरणा लेकर समाज में समानता और सबको समान न्याय दिलाने के लिए अहमदाबाद से ऊना तक इन्होंने दलित अस्मिता यात्रा भी की थी और इस यात्रा का हजारों लोगों ने समर्थन किया था। इसके अलावा उन्होंने दलित वर्ग के उत्थान हेतु भूमि की मांग भी की हुई थी।
जिग्नेश मेवानी अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत 2017 से करते हैं और जो गुजरात का विधानसभा चुनाव हुए थे ना 2017 में, इस विधानसभा चुनाव में जिग्नेश मेवानी ने वडगांव गांव निर्वाचन क्षेत्र से एक निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ा था और जीत भी हासिल की थी। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना होता है तो आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए और डायरेक्ट जनता चुनती है विधायक को, एमएलए को। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो आपका भी मतदाता सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। इस जीत के साथ ही वे गुजरात की दलित राजनीति का अहम चेहरा बन गए और उन्हें इन चुनाव में भारतीय राष्ट्रीय congress और आम आदमी पार्टी का समर्थन भी मिला था। अब मेवानी congress पार्टी में शामिल हो चुके हैं। क्या हो चुके हैं? शामिल हो चुके हैं। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद हैं और आप सभी जानते हैं कि जब आप लोग आंदोलन करते हैं या आप लोग राजनेता बनते हैं या किसी और क्षेत्र से बढ़ जुड़े रहते हैं और आप देखिए कि आप आगे बढ़ते हैं तो आपसे विवाद भी जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। आपके प्रशंसक भी होते हैं, आपके आलोचक भी होते हैं। 2017 में गुजरात विधानसभा चुनाव में अपनी अभियान के दौरान एक वीडियो सामने आई जिसमें उन्होंने कथित रूप से धार्मिक नारे लगाए। जब उन्होंने मौजूदा भीड़ से कहा कि वह अल्लाह अकबर का उच्चारण करे तो भीड़ ने जवाब दिया मोदी मोदी। उस समय भी ये काफ़ी चर्चा में बने थे। 20 दिसंबर 2017 को उन्होंने एक विवादास्पद बयान दिया जिसमें उन्होंने अपना सुझाव दिया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को राजनीति से रिटायर हो जाना चाहिए और हिमालय चले जाना चाहिए। अभी हाल ही में आपने देखा होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ विवादित ट्वीट करने पर इन्हें की गिरफ्तारी हुई थी और फिर इन्हें जमानत भी दी गई थी। और उसके बाद ही जस्ट बाद आप देखिए जिग्नेश मेवानी को महिला पुलिसकर्मी से छेड़छाड़ का आरोप भी लगा था और इस मामले में भी कोर्ट ने इन्हें जमानत दे दी थी। और इनका कोर्ट ने एक तरह से आप देखिए कि अपना काम किया था और असम पुलिस को काफ़ी इन्होंने कोर्ट ने क्या किया था, जहाँ एक तरह से फटकार भी लगाई थी कि आप सब के मौजूद होने के बाद भी आप देखिए कि वो व्यक्ति आपकी कस्टडी में, गिरफ्तारी में फिर किस तरह से महिलाओं से, महिला से, उस महिला से छेड़छाड़ कर सकता है। तो इस तरह के आरोप भी लगे थे। और हमारे देश की ये राजनीति है, इसमें आप देखते हैं कि इसे फंसाने के लिए, उसे फंसाने के लिए ये नेताओं के द्वारा चालें चलती रहती हैं। और मुझे लगता है कि बहुत ही ख़राब राजनीति है, आप समझ रहे हैं। और ये चलन आप देखिए इंदिरा गांधी के समय से शुरू होता है, जब आपने देखा है राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया देश में, उसके बाद विपक्ष को जेल में डाल दिया गया। फिर आपने देखा है जेपी आंदोलन हुआ और इंदिरा गांधी अपनी सीट हार गई और congress पूरी तरह से सीट हार, अपने एक तरह से चुनाव हार जाती है। फिर आपने देखा है कि उसे सुधारती हैं इंदिरा गांधी, माफ़ी भी मांगती हैं। और हमारे देश की जनता भी बड़ी दयावान होती है एक तरह से। आप सोचिए कि वो किसी को भी प्रधानमंत्री बना देती है और किसी भी को भी गद्दी से हटा देती है। फिर दूसरी बार आप देखिए कि क्या होता है, चुनाव होता है, इंदिरा गांधी भारी बहुमत से प्रधानमंत्री बनती हैं, चुनी जाती हैं, चुनाव जीतती ही congress. तो यही हाल है। और फिलहाल आप लोग देखते रहिए, और किसी के बारे में बात करनी हो तो उसका नाम भी बताइए, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। जिग्नेश मेवानी के बारे में बात करने की किसी ने बोला था तो मुझे लगा कि इनके बारे में बात करनी चाहिए। एक युवक है और राजनीति में युवक अगर आते हैं, नवयुवक, तो आप देखिए कि एक तरह से राजनीति भी ठीक रहती है। और congress को अगर इन, इनके जैसे लोगों का सपोर्ट मिलता है तो congress मजबूत होगी। और आप सभी जानते हैं कि देश के लिए और लोकतंत्र के लिए विपक्ष का होना जरूरी है, मजबूत होना जरूरी भी है। और विपक्ष मजबूत रहता है तो सरकारें तानाशाही नहीं हो पाती हैं, नेता तानाशाह रवैया नहीं अपना पाते हैं। ठीक है, अभी तो आप सभी जानते हैं कि congress का क्या हाल है। विपक्ष में 2000 आप देखिए जो 14 में लोकसभा चुनाव हुए थे, 2019 में लोकसभा चुनाव हुए, उनमें विपक्ष में जितना बैठने के लिए एक तरह से नेता होने के लिए जितनी सीटों की जरूरत पड़ती है उतनी भी सीटें congress नहीं जुटा पाई। खैर छोड़िए, आप लोग एंजॉय करिएगा, ठीक है।